सो, दोस्तों जैसे कि आप सबने वीडियो के थंबनेल एंड दोस्तों टाइटल में भी आप लोगों ने देख ही लिया होगा, आज की इस वीडियो में आज हम सीखने वाले हैं दोस्तों कि हम घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से HDFC bank account कैसे ओपन कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप HDFC के अंदर अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको काफ़ी तरीके का दोस्तों बेनिफिट मिलता है। जैसे कि दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आपका अकाउंट ओपन हो जाता है तो इंस्टेंट आपको अकाउंट नंबर मिल जाएगा, कस्टमर आईडी आपको मिल जाएगा एंड यहाँ पर दोस्तों आपको जो है वर्चुअल एटीएम कार्ड भी मिल जाएगा दोस्तों, और आपको एटीएम एंड आपका चेकबुक और पासबुक आपको दोस्तों आपके पते पर दोस्तों पाँच से सात दिन के अंदर डिलीवर कर दिया जाएगा। एंड दोस्तों ये अकाउंट खोलना जो है बेहद ही आसान है दोस्तों, ऑनलाइन प्रोसेस है पूरा दोस्तों, हंड्रेड परसेंट आपको कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं है। एंड उसके बाद दोस्तों अकाउंट ओपन करने के बाद आप फ़ोन पे, गूगल पे जैसे दोस्तों सभी सर्विस का आप फ़ायदा उठा सकते हैं। तो इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी आज हम लोग जानने वाले दोस्तों कि किस तरीके से हम लोग जो है HDFC के अंदर दोस्तों जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट कैसे ओपन करेंगे, पूरा जानकारी आज इस वीडियो में सीखने वाले हैं 2024 में। आप लोगों ने दोस्तों वीडियो तो काफ़ी देखा होगा, ठीक है, लेकिन दोस्तों 2024 में आप लोगों ने जो है ये प्रोसेस नहीं देखा होगा। तो 2024 में आज हम लोग सीखने वाले हैं कि किस तरीके से अकाउंट्स ओपन किया जाता है। तो वीडियो को दोस्तों आपको ध्यान से देखना है, तभी जाकर के आप लोग जो है अकाउंट खोल पाओगे, नहीं तो दोस्तों स्किप करोगे तो अकाउंट आपका नहीं खुलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं, आपको पूरी जानकारी बताते हैं कैसे अकाउंट ओपन करना है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको आना होगा इस पेज पर, जिसका लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एंड कमेंट बॉक्स में दोनों जगह पे मैंने पिन कर दिया दोस्तों। और आने के बाद सबसे पहले आपको इस पेज पे जैसे आ जाते हैं, आने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा दोस्तों। एंड यहाँ पर आप जैसे आओगे तो आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, देख सकते हैं ओपन सेविंग अकाउंट। एंड यहाँ पर दोस्तों हंड्रेड परसेंट डिजिटल प्रोसेस यहाँ पर लिख करके आ रहा है दोस्तों। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है ऑनलाइन सेविंग अकाउंट के ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे इस तरीके से। अब जैसे दोस्तों हम क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद अब आपके सामने दोस्तों इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा, जहां पर आप देख सकते हैं सेविंग अकाउंट डिजिटल। एंड यहां पर दोस्तों इस अकाउंट का जो है काफ़ी तरीके का दोस्तों बेनिफिट आपको है। और यहां पर दोस्तों आपको जो है क्रेडिट कार्ड भी दोस्तों ज़्यादा ऑफर किया जाता है इस अकाउंट्स के ऊपर, ठीक है। HDFC का कोई भी अकाउंट है दोस्तों उसमें क्रेडिट कार्ड का भी दोस्तों ऑफर आपको बहुत जल्दी मिलता है। मैंने भी दोस्तों यहाँ पर मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों कि किस तरीके से जो है इसको अकाउंट ओपन करना है। तो यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डालना है, डेट ऑफ बर्थ दोस्तों नीचे वाले में डालना है और आपको गेट ओटीपी में क्लिक करना है। ध्यान से दोस्तों देख लेना, यहाँ पर जो है mobile number, date of birth and यहाँ पर गेट ओटीपी में क्लिक करेंगे। चलिए मैं फटाफट से डाल के गेट ओटीपी में क्लिक करता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपके सामने दोस्तों इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। जिनका आप अकाउंट्स ओपन कर रहे हैं वो दोस्तों मिस्टर हैं या मिस हैं, जो भी हैं दोस्तों यहाँ पर उनका सिलेक्ट करेंगे एंड यहाँ पर दोस्तों उनका जो है पूरा फुल नाम डालेंगे। जैसा दोस्तों डॉक्यूमेंट भी लिखा होगा, आधार कार्ड में, पैन कार्ड में जैसा लिखा होगा सेम यहाँ पर दोस्तों डालने के बाद आपको गेट ओटीपी के ऑप्शंस पे क्लिक करना है। तो चलिए हम यहाँ पर डाल के गेट ओटीपी में क्लिक करते हैं। उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे एक वन टाइम ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को दोस्तों यहाँ पर जो है आपको इस तरीके से अलाउ कर देना है, या तो दोस्तों आपको ओटीपी जो है इस बॉक्स में फिल करने के बाद आपको सबमिट ओटीपी के ऑप्शंस पे क्लिक करना है। तो ओटीपी दोस्तों हमारे पास आ चुका है, हम चलिए यहाँ पर ओटीपी डालते हैं, फिर आगे आपको दिखाते हैं। याद रखना दोस्तों ये सेकेंड जाने से पहले आपको ओटीपी डालना। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा। आइडेंटिटी इन्फॉर्मेशन में दोस्तों हम लोग आ चुके हैं एंड यहाँ पर दोस्तों देखते हैं नो ब्रांच एंड यहाँ पर दोस्तों रिक्वायरमेंट, यानी कि दोस्तों आपको जो है ब्रांच भी जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। एंड उसके बाद अब आपके सामने दोस्तों इस तरीके का जो पेज आया है, अब इसका पेज का मतलब ये है दोस्तों कि आपको अगर आप चाहते हैं कि कोई भी सरकारी स्कीम का पैसा आपका इस अकाउंट के अंदर चला जाए तो आप यहाँ पर जो है इसको सबसे पहले तो टिक आपको करना ही होगा। यहाँ पर तो दोस्तों आपको टिक करने के बाद एग्री करना है। अगर दोस्तों आप चाहते हैं कि कोई भी सरकारी का स्कीम का पैसा आपको जो है इसी बैंक अकाउंट के अंदर मिले तो उसके लिए दोस्तों आपको जो है डीबीटी को ऑन करना होगा। यानी कि दोस्तों डीबीटी डायरेक्ट मनी ट्रांसफ़र, इसका मतलब ये है दोस्तों कि डायरेक्ट जो है आपका जो भी आपका स्कीम का पैसा है, जैसे दोस्तों आपका वृद्धा पेंशन का पैसा है या दोस्तों आपको भी कोई भी तरीके का आपको सरकारी का कोई भी स्कीम मिलता है, पीएम किसान का पैसा है या दोस्तों किसी भी प्रकार का, प्रकार का आपको जो है स्कीम का बैलेंस है, उसको आप चाहते हैं दोस्तों इसी अकाउंट्स के अंदर लेना, तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर जो है आपको इसको ऑन करना होगा और ऑन करने के बाद आपको यहाँ पर टिक लगाना होगा। टिक लगाने के बाद दोस्तों आपका जो भी होगा दोस्तों बैलेंस आपको जो है इसी अकाउंट्स के अंदर दोस्तों क्रेडिट होना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों फिलहाल मुझे जो है इसके अंदर में नहीं चाहिए, तो हम इसको दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे, इस पेज को कट, तो यहाँ पर मैंने दोस्तों इसको बंद कर दिया है। मैं डीबीटी दोस्तों दूसरा अकाउंट्स के अंदर लेना चाहूँगा, बैलेंस इसके अंदर मैं नहीं लेना चाहूँगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है टर्म एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करने के बाद आपको जो है आपको एग्री में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर जो है कंटिन्यू ऑप्शंस पे क्लिक करना है। लेकिन दोस्तों अगर आपको गवर्नमेंट स्कीम का पैसा चाहिए तो आप इसको ज़रूर ऑन कर लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो यहाँ पर दोस्तों देखते हैं नो डीबीटी, यहाँ पर दोस्तों हमारा डीबीटी नहीं किया गया तो हम यहाँ पर कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू में दोस्तों क्लिक करने के बाद पेज आपका जो है इस तरीके का लोडिंग लेगा और लोडिंग लेने के बाद दोस्तों आपके सामने अगला पेज इस तरीके का खुल के आ जाएगा, जहां पर आपको अपना आधार कार्ड का नंबर डालना है, टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और आपको दोस्तों यहाँ पर जो है गेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आपके पास दोस्तों आधार कार्ड का नंबर नहीं है तो आप वो अपना जो है वर्चुअल आईडी से भी दोस्तों यहाँ पर जो है वर्चुअल आईडी से भी आप जो है इसको यहाँ पर नंबर डाल करके आप आगे का प्रोसेस कर सकते हैं। लेकिन हमारे पास आधार कार्ड है तो आधार कार्ड का नंबर डालेंगे, टर्म एंड कंडीशन को डाल के गेट ओटीपी में क्लिक करें। आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है दोस्तों उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी दोस्तों देख सकते हैं अभी हमारे पास जो है भेजा जा चुका है और यहाँ पर दोस्तों ओटीपी डालने के बाद आपको यहाँ पर जो है वेरीफाई ई केवाईसी के ऑप्शंस पे आपको क्लिक करना होगा।
अब यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको कंफर्म कर दूँ दोस्तों, पहले क्लियर कर दूँ। अब काफ़ी लोग बोलते हैं कि सर अभी हमारा जो है आधार कार्ड के साथ जो है मोबाइल नंबर लिंक नहीं है, तो क्या हम अकाउंट्स ओपन कर पाएंगे? तो यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले आपको क्लियर कर दूँ दोस्तों, अगर आपका आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप यहाँ पर दोस्तों इस अकाउंट्स को ओपन नहीं कर पाएंगे। तो चलिए हमारे पास दोस्तों ओ टी पी आ चुका है, ओ टी पी डाल के वेरीफाई ई के वाई सी में क्लिक करें। उसके बाद दोस्तों आपके सामने दोस्तों आपका पूरा दोस्तों आधार कार्ड के साथ जो भी आपका डिटेल होगा वो आपको यहाँ पर मैच करेगा U I D A I के तरफ से, ठीक है, आधार कार्ड की तरफ से। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं सारा डिटेल आ चुका है। अब आने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो है, यहाँ पर सबसे ऊपर में दोस्तों नाम आ चुका है जिनका अकाउंट्स ओपन हम कर रहे हैं, उनका डेट ऑफ बर्थ आ चुका है, जिसको दोस्तों हमने यहाँ पर अभी ब्लर करके रखा हुआ है। और यहाँ पर दोस्तों उनका जो है देख सकते हैं यहाँ पर उनका पूरा एड्रेस आ चुका है, जिनका भी दोस्तों हम अकाउंट्स ओपन कर रहे हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे क्या करना है, आपको जस्ट यहाँ पर दोस्तों नीचे जो है लैंडमार्क यहाँ पर आपको डालना है। जो भी दोस्तों लैंडमार्क आपके अपने हिसाब से दोस्तों डाल देना है। और डालने के बाद नीचे आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको अपना जो है पिन कोड जो भी आपका रहेगा ऑटोमेटिक दोस्तों यहाँ पर पिन कोड आ जाएगा। सिर्फ यहाँ पर आपको लैंडमार्क को डालना है और डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपको अपना जो है यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, प्लीज़ सेलेक्ट। यहाँ पर दोस्तों आपको सेलेक्ट करना है कि आपका दोस्तों जिला आपका कौन सा है, यानी कि दोस्तों आपके पिन कोड के हिसाब से दोस्तों आप ब्रांच कहाँ पर रखना चाहते हैं वो ब्रांच का दोस्तों नाम आ जाएगा। जैसे कि दोस्तों अभी हमारे पास काफ़ी ब्रांच का नाम आ चुका है जिसको मैंने ब्लर किया हुआ है। हम चलिए यहाँ पर अपना एक ब्रांच को चूज़ करते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पर दोस्तों इंडिया आपका ऑटोमेटिक आ जाएगा। एंड यहाँ पर दोस्तों आप अभी आप जहाँ पर रहते हैं वो घर आपका खुद का है या आप रेंट में रहते हैं। अगर आप दोस्तों रेंट में रहते हैं तो यहाँ पर दोस्तों नीचे जो है आप रेंट में क्लिक करेंगे। एंड यहाँ पर मैं दोस्तों अपना खुद का घर में रहता है तो यहाँ पर हमने डाल दिया है। उसके बाद दोस्तों आपका स्टेट आ जाएगा एंड यहाँ पर दोस्तों आपको अपना सिटी डालना है और यहाँ पर दोस्तों नीचे आपको सेलेक्ट करना होगा सेलेक्ट your branch. यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे ब्रांच को सेलेक्ट करना होगा, तो यहाँ पर हम अपना ब्रांच को सेलेक्ट करेंगे। ऊपर में दोस्तों यहाँ पर हम लोगों ने सेलेक्ट किया था दोस्तों जो भी हमारा जिला था वो हमने सेलेक्ट किया था। अब यहाँ से दोस्तों आपको अपना ब्रांच को सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे कंटिन्यू के ऑप्शंस पे क्लिक करना है। सिंपल प्रोसेस है, कोई बड़ी बात नहीं है दोस्तों। तो यहाँ पर बस ध्यान से आपको देखना है, अकाउंट्स इजीली तुरंत ओपन हो जाता है। चलिए मैं इन सारी चीज़ को आगे बढ़ता हूँ डाल करके। अगर आपको कोई दिक्कत लगे नीचे मुझे तुरंत पूछिएगा। स्टेट डालना है, सिटी डालना है और ब्रांच आपको चूज़ करना है कि आप ब्रांच कहाँ रखना चाहते हैं। उसके बाद आप कंटिन्यू करेंगे। चलिए मैं डाल के कंटिन्यू कर। अब उसके बाद दोस्तों आपके सामने दोस्तों कुछ फॉर्म आपका निकल के आ जाएगा दोस्तों, जहां पर आपको जो है देख सकते हैं सबसे ऊपर में दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि आप सैलरीड हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो वो डालेंगे, अगर आप दोस्तों हाउस वाइफ हैं वो डालेंगे, अगर आप स्टूडेंट हैं वो डालेंगे। यहाँ पर दोस्तों जो भी होगा आप अपने हिसाब से दोस्तों डाल देना। जैसे कि यहाँ पर फिलहाल मैं सेल्फ एम्प्लॉयड में मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर दोस्तों आपको अपना ईमेल आईडी डालना है। ईमेल आईडी डालने के बाद दोस्तों एनुअल इनकम यहाँ पर आपको डालना है कि आप एनुअल इनकम कितना कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं दोस्तों एनुअल इनकम जो है यहाँ पर मैं डाल देता हूँ दोस्तों पचास हज़ार, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आप अपने हिसाब से दोस्तों कुछ भी डाल सकते हैं, पचास हज़ार, पाँच लाख जो भी आपको लगे। एंड यहाँ पर आपको फिल कर देना है। मैंने फिल कर दिया है।
उसके बाद दोस्तों प्लीज़ सेलेक्ट your, यहाँ पर दोस्तों आप जो है यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आप किस तरीके का बिजनेस करते हैं, इंडिविजुअल है या आप जो है आप किस तरीके का यहाँ पर जो है बिजनेस करते हैं, वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको नीचे जो है पैन कार्ड का नंबर डालना है और यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और नीचे दोस्तों आपको स्क्रॉल करके आना है। यहाँ पर दोस्तों पूछा जा रहा है कि आप किस तरीके का काम करते हैं, आप किस तरीके का जॉब वगैरह करते हैं, आप किस तरीके का, तो यहाँ पर आपको काफ़ी तरीके का मिल जाएगा दोस्तों। आप अगर हाउस वाइफ हैं तो हाउस वाइफ डालेंगे, अगर आप यूट्यूबर हैं तो यूट्यूबर भी यहाँ पर आप डाल सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मैं यूट्यूबर में डाल देता हूँ, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे जो है नीचे आपसे स्क्रॉल करके आपको नीचे आना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना जो है पैन नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है और एनुअल इनकम यहाँ पर आपको फिर से डालना है दोस्तों। उसके बाद आपको यहाँ पर जो है देख सकते हैं प्लीज़ your, यहाँ पर जो है यहाँ पर जो है दोस्तों आपको एनुअल इनकम डालना है और यहाँ पर दोस्तों आपको जो है यहाँ पर दोस्तों पूछा जा रहा है कि आप जो है यानी कि दोस्तों आप मंथली कितना कमा लेते हो वो आपको यहाँ पर डाल देना है और डालने के बाद आपको प्रोसीड के ऑप्शंस पे क्लिक करना है। सारा डिटेल मैंने दोस्तों आपको फिल करके दिखा दिया दोस्तों, बस इसी तरीके से डालना है। चलिए हम डाल के आगे बढ़ते हैं। उसके बाद दोस्तों आपका ब्रांच का दोस्तों नाम ऊपर में आ जाएगा। ब्रांच का नाम आने के बाद दोस्तों आपका जो है इस तरीके का सेविंग अकाउंट दोस्तों आपको है, जिसमें आपको दोस्तों एक डेबिट कार्ड दिया जाएगा एंड आपको जो है इस तरीके का सारा सामने आपके सामने यहाँ पर दोस्तों दो अकाउंट्स यहाँ पर दोस्तों निकल करके आ चुका है। यहाँ पर मैं दोस्तों दोस्तों दो भी दोनों में से दोस्तों कोई भी अकाउंट्स आप यहाँ पर दोस्तों खुला सकते हैं। जैसे कि दोस्तों देखते हैं यहाँ पर जो है अकाउंट्स का मतलब ये है दोस्तों देखते हैं यहाँ पर जो है दो तरीके का आपका अकाउंट्स है। तो कौन सा अकाउंट हमें खोलना है यहाँ पर दोस्तों हमें अच्छा रहेगा और कौन सा अकाउंट दोस्तों हम खोलेंगे जिसमें हमारा zero balance saving account open होगा। तो आपको दोस्तों नीचे वाले को आपको स्क्रॉल करना है, नीचे वाले को टिक लगाना है और टिक लगाने के बाद दोस्तों आपको इस कंटिन्यू के ऑप्शंस पे क्लिक कर। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आप सिंगल हैं या आप मैरिड हैं। अगर आप मैरिड हैं तो मैरिड डालेंगे और अगर आप दोस्तों सिंगल हैं तो आप सिंगल में चूज़ करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है चूज़ करने के बाद जैसे कि यहाँ पर देखते हैं मैंने यहाँ पर सिंगल डाल दिया है। उसके बाद दोस्तों आपको अपना फादर नेम डालना है, मदर नेम डालना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका इंडिया आ जाएगा ऑटोमेटिक। यहाँ पर दोस्तों आपको जो है आप यहाँ पर दोस्तों नॉमिनी चाहो तो यहाँ पर इनेबल करके ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर स्किप कर दिया दोस्तों, अभी मुझे नॉमिनी ऐड नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना स्टेट को सिलेक्ट करना है, सिटी सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपके सामने दोस्तों पूछा जा रहा है क्या आप HDFC Bank यानी कि दोस्तों आपको जो है बैंक की तरफ से कोई हेल्प वगैरह चाहिए तो आप इसको यस कर देना। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं प्रोमो कोड यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो प्रोमो कोड यहाँ पर दोस्तों कुछ भी आपको नहीं डालना है, बस आपको नीचे यहाँ पर जो है सिंपल से यहाँ पर जो है सारा डिटेल डालने के बाद सबमिट करना है। चलिए मैं सबमिट कर, अब आपका पेज दोस्तों पूरा यहाँ पर जो है सक्सेसफुल दोस्तों तैयार हो चुका है, जिसके लिए आपको दोस्तों वीडियो केवाईसी करना होगा। वीडियो केवाईसी करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पर I agree में क्लिक करना है, लेकिन उससे पहले यहाँ पर दोस्तों आपके पास ओरिजिनल आपका आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए एंड उसके बाद दोस्तों आपके पास एक सादा पेपर होना चाहिए और आपके पास एक पेन होना चाहिए। अगर ये सारा चीज़ दोस्तों आपके पास मौजूद है तो आप यहाँ पर जो है एग्री के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
आपका दोस्तों कॉल यहाँ से जो है आपको एक HDFC customer के साथ दोस्तों आपको यहाँ पर जो है सबसे पहले कनेक्ट किया जाएगा। लेकिन उससे पहले दोस्तों यहाँ पर जो है आपके सामने इस तरीके का पेज मिलेगा दोस्तों, कॉन्ग्रेचुलेसन्स। यहाँ पर दोस्तों आपको एक रेफरेंस नंबर मिलेगा, इसको आपको स्क्रीनशॉट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको जो है जो भी आपका अकाउंट्स नंबर है, कस्टमर आईडी है दोस्तों, आपको एसएमएस के माध्यम से मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप फ़ोन पे, गूगल पे एंड यहाँ पर दोस्तों HDFC का मोबाइल बैंकिंग यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप लोग जो है HDFC के अंदर अकाउंट्स ओपन कर सकते हैं। याद रखना है दोस्तों 10 बजे के बाद आपको दोस्तों यहाँ पर जो है आपका केवाईसी के लिए दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे एक एसएमएस आएगा, उस लिंक पे क्लिक करना और आपका वीडियो केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।